मौसम चाए कोई भी हो, हमारी सकीन को खास देख भाल की जर्रत होती है सकीन पर होने वाली कई तरह की प्रॉब्रम्स हमारी सकीन कर निखार छीन लेती है ऐसे में आप क्लिन स्रिन को अपनी सकीन की रूटीन में शामिल कर सकते हैं अगर आपकी स्किन ड्राइ है हमेशा रूखी और बेजान रहती है तो आप इस रेमेडी का इस्तमाल कर सकते हैं सबसे पहले आपको लेना है एक चम्मच गुलाब जल और आदर चम्मच ग्लिसरीन इसमें एड़ कर देना है अब इसे मिक्स कर ले और अपने चेहरे पर इसे लगा ले और कुछ देर बाद अपने फेस को क्लीन कर ले आप चाहे तो इसे ओवरनाइट के लिए भी लगा कर रख सकते हैं अगर आप रेगुलर इसका यूज करते हैं तो आपकी ड्राइ स्किन के समस्या दूर होती है और चेहरा मॉस्चराइज होता है और हमेशा आपका फेस ग्लोइंग नजर आता है ग्लीसरीन को आप ऐसे क्लींजर भी यूज कर सकते हैं इसे बनाने के लिए आपको आदा चम्मच ग्लीसरीन लेना है और आदा चम्मच इसमें हनी एड कर देना है इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है आप चाहे तो इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं आप इसका यूज चेहरे को साफ करने और मेकप को हटाने के लिए भी कर सकते हैं इसके इस्तमाल से चेहरा डीप लीन होता है स्किन हमेशा हाइडरेट बनी रहती है और स्किन पर होने वाले दाग दबे, जूरियां, फाइन लाइन्स भी इसके इस्तमाल से दीरी-दीरे खत्म होने लगती है गर्मियों और बरसात के मौसम में चेहरा चिप-चिपासा दिखने लगता है फेस पर ओयल नजर आने लगता है अगर आपको ऐसी ही कुछ प्रॉब्लम है तो आप इस स्रेमिटी को ट्रैक कर सकते हैं इसके लिए आपको चाहिए एक चमच मुलतानी मिट्टी इसके बाद इसमें आदे चमच ग्लिसरीन एड़ कर देना है आप इसमें एक चमच गुलाब जल एड़ कर दे और इन सबी को अच्छे से मिक्स करके एक फेस बैक तयार कर लें अब इसे अपने क्लीन फेस पर अच्छे से लगा लें 15-20 मिन तक इसे ऐसी ही लगा रहने दे और फिर हलके हलके हाथों से स्क्रबिंग करते हुए अपने फेस को वाश कर लें आप एक दिन छोड़ कर इसका यूज कर सकते हैं आप क्लीसरीन को अज़े आज है मौस्चराइजर के रूप में भी इस्तमाल कर सकते हैं इसके लिए आपको चाहिए आदै चमच गलीसरीन और इसमें एक चमच गुलाब जल एड़ कर दे इसके बाद इसमें एक विटामिन E का कैपसूल एड़ कर देना है और लास्ट में इसमें एड़ कर देंगे अलोवेरा जेल अब इसे अच्छे से मिक्स कर ले आप इसका यूज रात को सोने से पहले करें इसे लगाने से बहले अपने फेस को विश कर ले इसके रगुलर इस्तमाल से स्किन हाइड्रेट रहती है ये स्किन पर एंटी एजिंग की तरह भी काम करता है इसके रोजाना इस्तमाल से तुचा के रंगत में सुधार होता है और साथ ही स्किन के दाग धब्बे और जूरियां भी दूर होती है ग्लिसरिन को आप टोनर के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं इसके लिए आपको दो बड़े चमच गुलाब जल लेने हैं और इसमें आदा चमच ग्लिसरिन एड़ कर देना है इन दोनों को अच्छे से मिला ले इसके इसमाल से स्किन पर होने वाले मुहा से दूर होते हैं एकने और दाग दब्बों की प्रॉब्लम भी दूर होती है आप एक टोनर के रूप में इसका यूज़ कर सकते हैं तो यह थी मेरी आज की वीडियो अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक कीजिएगा शेयर कीजिएगा और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें मिलती हूँ आप से ऐसी और भी इंफोर्मेटिव वीडियो के साथ तब तक के लिए थैंक यू सो मच करें मिलती है